स्वागत है आपका आपके ही चैनल KR Study adda में। कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे और काफ़ी खुश होंगे घर पर। तो चलिए, एक नई न्यूज़ आई, एक नई अपडेट हुआ है एनसीएल के वेबसाइट पर, तो अपन देख लेते हैं वो क्या अपडेट हुआ है। आज है ट्वेंटी एथ ऑफ जनवरी और ये अपडेट वैसे ट्वेंटी सिक्स जनवरी को ही हो गया था। तो चलिए देख लेते हैं। ये जैसे कि पैरामेडिकल संवर्ग के पदों हेतु ऐसे अभ्यर्थियों की सूची जिनकी उम्मीदवारी को निरस्त किया गया है, ठीक है, ये अपडेट हुआ था। आप लोग सोच रहे होंगे कि मैं इस पे वीडियो क्यों बना रही हूँ, तो एक्चुअली बहुत सारे लोगों की क्वेरी आई थी और बहुत सारे लोग के काफ़ी क्वेश्चंस थे, तो उन क्वेश्चंस को मैंने नोट डाउन किया है और उन्हीं से रिलेटेड मैं उनके आंसर्स दूंगी इसमें। तो वीडियोस को पूरा देखें, जिनकी जिनकी क्वेरी थी वो तो मस्ट है उनके लिए देखना, और भी बाकी लोग जिनको थोड़ा भी कोई भी कन्फ्यूज़न है इस चीज़ को लेकर के, तो वो लोग भी इसे ज़रूर देखें, ठीक है। चलिए तो पहले इस पर क्लिक करते हैं और जैसे ही अपन इसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे डाउनलोड के लिए पूछेगा, अपन को डाउनलोड पर क्लिक करना है। और जैसे ही अपन डाउनलोड पर क्लिक करेंगे तो एक ऐसा पेज ओपन होगा जो कि ये है। तो यहाँ पे नोटिस दी गई है। नोटिस में इन शॉर्ट अगर मैं आपको बताऊँ, इतना बड़ा तामझाम पढ़ने से अच्छा है कि इन शॉर्ट मैं आपको बता दूँ कि क्या है नोटिस में और आगे भी चीज़ें क्या दी गई हैं वो सारी चीज़ें। तो चलिए मैं आपको बता देती हूँ। तो इसका एग्ज़ाम हुआ था, जो पैरामेडिकल वैकेंसी जो अनाउंस्ड हुई थी, इसके अंदर स्टाफ नर्स था, ठीक है, टेक्नीशियन की काफ़ी पोस्ट निकली हुई थी। तो इसका एग्ज़ाम हुआ था आपका 25 जनवरी 2020 को, सॉरी अनाउंसड हुई थी उस दिन, डेट अनाउंस हुई थी, ठीक है, एग्ज़ाम की वैकेंसी के लिए, ठीक है। उसके बाद उसके बाद रिटन टेस्ट की नोटिस किस दिन आई थी? थर्ड ऑफ अक्टूबर को आई थी, ठीक है। और एग्ज़ाम हुआ था इसका एट्थ ऑफ नवंबर को, ठीक है। मैं ट्वेंटी ट्वेंटी की बात कर रही हूँ, ठीक है। इसके बाद रिज़ल्ट आपका आता है ट्वेंटी सिक्स ऑफ नवंबर को, ठीक है। उस दिन क्या हो रहा था, ट्वेंटी सिक्स ऑफ नवंबर को जिस दिन रिजल्ट आया था उस दिन सिर्फ आपके मार्क्स शो हो रहे थे, मतलब आप अपना रोल नंबर और डी ओ बी डाल के मार्क्स देख सकते थे, ठीक है। इसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन से रिलेटेड नोटिस आई थी आपकी फिफ्थ ऑफ दिसंबर को, ठीक है, कि ये नोटिस आई थी कि ट्वेंटी फर्स्ट दिसंबर से लेकर ट्वेंटी फोर्थ दिसंबर तक डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, ठीक है, एनसीएल के हेडक्वार्टर पे। और ये मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, ये फर्स्ट नोटिस थी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की। ध्यान से सुनिएगा क्योंकि काफ़ी इन्हीं चीज़ों को लेकर लोगों को काफ़ी डाउट है कि नोटिस ही नहीं आई है ऐसा करके। तो ठीक है, फर्स्ट नोटिस कब आई है? फिफ्थ दिसंबर को आई है। और क्या डेट दी गई थी? ट्वेंटी फर्स्ट दिसंबर से लेकर के ट्वेंटी फोर दिसंबर तक आपका फर्स्ट टाइम डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बोला गया था, ठीक है। उसमें जो लोग, जिन लोगों का हुआ बहुत अच्छी बात थी। फिर इसके बाद फर्स्ट जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी वन, ठीक है, उस दिन नोटिस आई है कि सेकंड टाइम आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा एट्थ ऑफ जनवरी से लेकर के नाइन्थ ऑफ जनवरी तक, ठीक है।
तो जो सेकंड टाइम डेट आई है, जिन लोगों का फर्स्ट टाइम डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में जो लोग नहीं सबमिट कर पाए थे या जो भी प्रॉब्लम्स थी, उनके लिए सेकंड टाइम निकाला गया था कि आप एट्थ जनवरी 2021 और नाइन्थ जनवरी 2021 को आप अपने डॉक्यूमेंट सबमिट कर सकते हैं, ठीक है। अब काफ़ी लोगों की क्वेरी ये थी कि सेकंड टाइम डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की डेट ही नहीं आई है, तो मैं उन लोगों को बता दूं कि सेकंड टाइम डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की डेट आ चुकी थी और दो दिन का टाइम दिया गया था, ठीक है। इसके बाद इसके बाद आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के काम को ख़त्म कर दिया गया था, जो प्रोसेस हुई थी, ठीक है। तो जो बच्चे ये वेट कर रहे हैं कि अभी सेकंड टाइम डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की डेट आएगी, जैसे कि लैब टेक्नीशियन और स्टाफ नर्स जो भी वैकेंसी निकली थी, तो उन बच्चों को मैं बता दूं कि कोई भी डेट अब नहीं आएगी, क्योंकि डेट आ चुकी है। या तो आप लोगों ने देखा नहीं है, आप लोग अपडेटेड नहीं रहे हैं, अवेयर नहीं रहे हैं, तो इस कारण से आपको वो चीज़ नहीं समझ में आई है, नहीं देख नहीं देख पाए, आप लोग उस चीज़ से छूट गए हैं, ठीक है। अब ये जो नोटिस निकला है वो नोटिस उन लोगों के लिए निकला है जिन लोगों को जिन लोगों ने दोनों डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की डेट में अपने डॉक्यूमेंट सबमिट नहीं किए हैं, उनको कैंसिल कर दिया गया, उन स्टूडेंट को वहाँ से कैंसिल कर दिया गया। मतलब अब उनके शॉर्टलिस्ट होने का कोई मतलब नहीं है। अब उनके चाहे जितने भी मार्क्स आए रहे हों, उन मार्क्स का भी अब कोई मतलब नहीं है, ठीक है। इस नोटिस में यही लिखा हुआ है। और ये देखिए नीचे कुछ कैंडिडेट के, उन्हीं कैंडिडेट के नाम लिखे हुए हैं जिन लोगों का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं हुआ है। दोनों डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की डेट में जिन लोगों ने अपने डॉक्यूमेंट सबमिट नहीं किए हैं, ये उन्हीं लोगों के नाम हैं, ठीक है। और यहाँ पे आपको रीज़न भी दिए गए हैं। कई लोगों का जैसे अगर अपन फर्स्ट का देखते हैं तो इसका रीज़न दिया गया कि इन्होंने अटेंड ही नहीं किया है, ठीक है ना। डॉक्यूमेंट जो बोले गए थे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट सबमिट करने के लिए, वो इन्होंने नहीं दिए हैं, ठीक है। तो ऐसे ऐसे कर कर के काफ़ी लोगों के नाम यहाँ पर दिए गए हैं। इसके बाद भी काफ़ी लोग ये वेट कर रहे हैं कि उनके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की डेट आएगी, तो सॉरी डेट निकल चुकी है, अब कोई डेट नहीं आएगी। और ये जिन लोगों के नाम यहाँ पे दिए गए हैं इनका सिलेक्शन कैंसिल कर दिया गया है, इनका अब सिलेक्शन नहीं होगा, ठीक है। इसमें काफ़ी लोगों का ये भी रीज़न दिया गया है जो मिनिमम क्राइटेरिया ही फुलफ़िल नहीं करते हैं क्वालिफिकेशन का, उनका डॉक्यूमेंट भी कैंसिल कर दिया गया, उनके भी कैंडिडेट कैंसिल कर दिया गया, ठीक है। नाउ आई होप आप सबकी क्वेरी को आंसर मिल गया होगा। जितने भी लोगों के मन में ये डाउट चल रहा था कभी सेकंड टाइम इसका आएगा या फिर जो भी था, तो उन सबको आंसर मिल गया होगा कि सेकंड टाइम अब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कोई डेट नहीं आने वाली है, ये कैंसिलेशन की डेट है। तो इसलिए मैं बोलती हूँ आप लोग अवेयर रहें, अपडेटेड रहें और वीडियो को पूरा देखा करना। सबसे बड़ी गलती आप लोगों की ये है कि आप लोग वीडियो को पूरा ही नहीं देखते हैं, तो जो मोस्ट इम्पोर्टेंट इंफॉर्मेशन होती है वो आप लोग को समझ में ही नहीं आती है, आप लोग सुन ही नहीं पाते हैं उस चीज़ को। तो वीडियो को पूरा देखें, लाइक करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें और सब्सक्राइब के बगल में ऑल बेल आइकन का जो बटन है उसे ज़रूर प्रेस करें, ताकि जो भी इंफॉर्मेशन इससे रिलेटेड आती है तो वो सबसे पहले आप तक पहुंच सके और आप लोग अवेयर और अपडेटेड हो सके, ठीक है।
चलिए फिर अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें, जिन्होंने एग्ज़ाम दिया था उन लोगों के साथ ज़रूर शेयर करें। और जिनके अभी डॉक्यूमेंट जो नेक्स्ट एग्ज़ाम हुआ था उसके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की तो डेट अभी नहीं आई है, बट वो लोग अपने डॉक्यूमेंट ज़रूर बनवा लें और अपडेटेड रहें, अवेयर रहें और सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि जो भी अपडेट आता है तो वो आप तक सबसे पहले पहुंच पाए। चलिए फिर मिलेंगे एक नई न्यूज़ के साथ, नई खबर के साथ, नई अपडेट के साथ। Thank you for watching.